राजा दशरथ लोकेश्वर ब्रह्मा की तरह बहुत प्रसन्न थे। वे पुरुष सिंह राजकुमार प्रतिदिन वेद का अध्ययन भी करते थे। वह चारों बालक सदैव पिता की सेवा में रहते थे एवं धनुर्वेद का अभ्यास भी पूरी निष्ठा के साथ करते थे। एक दिन राजा दशरथ उनके विवाह के बारे में सोच रहे थे। उस समय राजा दशरथ पुरोहित एवं बंधु बांधवों के साथ बैठे हुए थे। मंत्रियों के बीच विचार करते हुए उन महान दशरथ ने देखा, राजा दशरथ ने देखा महातेजस्वी महामुनि विश्वामित्र वहां पर आए हैं। वे राजा दशरथ से मिलने चाहते थे। उन्होंने यह सूचना द्वार के अध्यक्ष को बताया। महामुनि विश्वामित्र ने कहा, तुम शीघ्र जाकर महाराज को यह सूचना दो कि कौशिक जो कि गाधी के सुत हैं, यानी कुशिक वंश के गाधी पुत्र विश्वामित्र आए हैं। यह बात सुनने के पश्चात द्वारपाल दौड़कर राजा दशरथ के दरबार में गए।